चीन के साथ सीमा विवाद के मद्देनजर भारत सरकार ने यह फैसला लिया है कि उनसठ ऐप को बैन किया जाए। I T act की धारा उनसठ ए के द्वारा केंद्र सरकार ने एकता और अखंडता के लिए खतरा बताया गया है। ऐप में किसी अन्य डिवाइस में भी ये काम करना बिल्कुल बंद कर दिया है। संचार मंत्रालय इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर को किसी भी वेबसाइट या तो ऐप या डाटा रोकने को कह सकता है। इन ऐप की प्रतिबंध की सिफारिश करने के लिए गृह मंत्रालय, India cyber crime coordination centre और सैन्य एजेंसियों ने की थी। उनसठ ऐप में गूगल प्ले प्ले स्टोर से हटा ही मिलेगा। चीन ने पहले से ही फेसबुक और गूगल को पूरी तरह से बैन किया गया था। दुबई में व्हाट्सएप मैसेंजर के द्वारा ही खाली मैसेज किया जा सकता था, न कि व्हाट्सएप के द्वारा कॉल। वहां पे अभी भी प्रतिबंध है। इस तरह इस तरह चीन ने यह दावा किया था कि टिकटॉक की जो डाटा है वो जिसकी सर्वर सिंगापुर में है, लेकिन वो पूरी तरह से झूठ बोल रहा है क्योंकि उसकी डाटा चीन में ही है, उसकी डाटा सर्वर चीन में ही है। और सरकार को ये लगा कि चीन हमारे डाटा को हैक कर रहा है, चोरी कर रहा है, इसलिए इसे धारा <clears throat> I T धारा I T act की धारा उनसठ ए में जो कि इस लिस्ट में है उसे आप लोग देख लीजिए। इस लिस्ट के द्वारा पूरी तरह से केंद्र सरकार ने <clears throat> Chinese ऐप को पूरी तरह से बंद कर दिया है, जिसमें सबसे बड़ा झटका लगा है टिकटॉक को, जिसमें सौ मिलियन फॉलोअर्स था। इस तरह हम ये देख सकते हैं कि उनसठ उनसठ app बैन होने से भारत सरकार भारतीय यूजर पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि इसमें सभी तरह के ऐप शामिल हैं। कुछ ऐप ऐसे हैं जिसमें इंटरटेन इंटरटेनमेंट करने के लिए थे, कुछ ऐप प्रोफेशनल लीगल के लिए थे, तो कुछ ऐप आप हमारे कामों को आसान बना सकता था।
Is not in her. She's a